नमस्कार दोस्तों, तो Gurukul Point में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। काफ़ी दिन के बाद मुलाकात हो रहा है। तो नंबर सिस्टम पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था, उसी को आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे। और अब नंबर सिस्टम के बाद हम लोग अगला चैप्टर जो पढ़ेंगे वह L C M and H C F, यानी लघुत्तम समापवर्तक तथा महत्तम समापवर्तक। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि भाई LCM क्या होता है। LCM का मतलब होता है लिस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी लघुत्तम समापवर्तक। अब जैसे कोई संख्या अगर हम लिखते हैं, सपोज करिए बीस है, तीस है, चालीस है, और अगर इसका LCM पूछा जाए तो इन तीनों का LCM जब हम लोग निकालते हैं तो LCM आता है एक सौ बीस। LCM आया इनका एक सौ बीस, ठीक। तो देखो LCM वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या द्वारा पूर्णतः विभाजित हो। कहने का मतलब यह है कि एक सौ बीस जो है वो सबसे छोटी संख्या है कि जो बीस से विभाजित है, तीस से विभाजित है और चालीस से विभाजित है। इससे और छोटी संख्या संभव नहीं है। तो जो ऐसी छोटी संख्या कि जो दी गई प्रत्येक संख्या से पूर्णतः विभाजित हो, तो उस संख्या को हम लोग कहते हैं LCM कहते हैं, ठीक। अगर आपसे पूछा जाए कि भाई LCM का परिभाषा क्या होगा, तो LCM का परिभाषा ये कहा जा सकता है कि दो या दो से अधिक संख्याओं का LCM वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या द्वारा पूर्णतः विभाजित हो, ठीक। अब LCM निकालने के कई तरीके हैं। सबसे पहला जो बेसिक तरीका है, जिसको हम लोग छोटे क्लास से स्टार्ट करते हैं, तो हमें यही बताया जाता है कि जैसे कोई नंबर है, बारह है, पंद्रह है, बीस है, पच्चीस है, इसका अगर सपोज करिए LCM निकालना है तो एक तो तरीका इस तरीके से आप सभी लोग इसका प्रयोग करते होंगे। तो जैसे देखा जाए सबसे पहले हम छोटी संख्या लेंगे यानी दो। अब दो से देखा जाए तो दो से ये हो गया छः हो गया, दो से ये नहीं कटा उसी तरीके से उतार देंगे, और दो से ये दस बार में, और ये नहीं कटा पच्चीस बार में। फिर हम देखेंगे इनमें से कोई ऐसा नंबर है कि जो दो से कटेगा, तो ये छः कट जाएगा, दस कट जाएगा, तो फिर दो से काटेंगे तो ये तीन आ गया, ये पंद्रह आ गया, ये पाँच आ गया, ये पच्चीस आ गया। अब इनको अगर देखा जाए तो अब ये नंबर दो से नहीं विभाजित होंगे, ठीक। और जब दो से विभाजित नहीं होंगे तो फिर तीन से चेक किया जाएगा, तो तीन से ये एक बार में, ये पाँच बार में, ये नहीं कटा पाँच हो गया, और ये पच्चीस भी नहीं कटा पच्चीस हो गया। इसके बाद तीन से नहीं कटेगा तो पाँच से हम लोग चेक करेंगे, एक हो गया, यहाँ एक हो गया, यहाँ एक हो गया और ये पाँच हो गया। फिर पाँच से तो ये एक हो गया, एक हो गया, एक हो गया, एक हो गया। इस तरीके से इनका अगर हम लोग LCM निकालें तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे पाँच, ठीक। अब टोटल अगर देखा जाए तो पच्चीस गुणे चार यानी सौ और सौ गुणे तीन यानी तीन सौ, तो इनका LCM जो हो गया वो तीन सौ हो गया। एक तो ये बेसिक तरीका।
दूसरा तरीका फैक्टर सिस्टम। जैसे बारह दिया गया है तो बारह को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे तीन। पंद्रह दिया गया है, पंद्रह को लिखा जा सकता है तीन गुणे पाँच। बीस को लिखा जा सकता है दो गुणे दो गुणे पाँच और पच्चीस को लिखा जा सकता है कि पाँच गुणे पाँच। इनका हमें LCM निकालना है। तो LCM में जो कॉमन होता है वो तो होता ही होता है और जो कॉमन नहीं होता है वो भी होता है। ठीक, या हम ये कह सकते हैं कि हमें ये देखना होगा कि इनमें दो का सबसे बड़ा फैक्टर कहाँ मौजूद है उसको नोट करना होगा। ठीक, जैसे देखो दो का फैक्टर यहाँ दो बार है, यहाँ भी दो बार है, तो सबसे बड़ा फैक्टर दो का इन दोनों में है तो उसे हमें लिखना होगा, यानी सबसे बड़ा फैक्टर लिखा जाएगा। ठीक, तीन का अगर हम सबसे बड़ा फैक्टर देखें तो एक बार यहाँ है, एक बार यहाँ है और इनमें नहीं है, तो कहीं भी मौजूद हो, जैसे यहाँ और यहाँ एक बार है तो एक बार है, जो सबसे बड़ा होगा वही लिखा जाएगा। पाँच का अगर देखा जाए तो यहाँ एक है, यहाँ एक है, लेकिन यहाँ दो है, तो पाँच का सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो दो बार है, तो इस तरीके से देखा जाए तो दो बार लिखा गया पच्चीस, सबका गुणा कर लिया जाए तो यहाँ से आंसर हो गया तीन सौ। ये दूसरा तरीका हो गया। तीसरा तरीका, इसी सिस्टम का यूज करते हुए हम लोग तीसरा तरीका प्रयोग करेंगे। और तीसरा तरीका जब हम लोग प्रयोग करते हैं तीसरा तरीका जब हम लोग प्रयोग करते हैं तो संख्याओं के फैक्टर सिस्टम को लेकर के चलते हैं। जैसे जो अभाज्य संख्या है, जो अभाज्य संख्या है जैसे दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह, इस तरीके से इसका पहला फैक्टर दो, दूसरा चार, तीसरा आठ, सोलह, ऐसे बढ़ते जाएंगे। तीन का देखा जाए तीन, नौ, सत्ताईस, इक्यासी, इस तरीके से। पाँच का देखा जाए पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस, इस तरीके से। जैसे सात का देखा जाए सात, उनचास, तीन सौ तैंतालीस और चौबीस जीरो वन, इस तरीके से। ग्यारह का देखा जाए तो ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस और ग्यारह का अगर स्क्वायर कर दिया जाए तो एक सौ छियालीस और यहाँ से देखा जाए इकतालीस। तो इस तरीके से इन संख्याओं का हम लोग प्रयोग करेंगे। ठीक, अब जैसे कोई क्वेश्चन हम लेते हैं, जैसे हमने लिखा चौबीस है, छत्तीस है, अड़तालीस है, साठ है, इनका हमें LCM निकालना है। तो हम ये देखेंगे कि इन संख्याओं में ये जो भी संख्या है दो के सबसे बड़े फैक्टर किससे विभाजित हो रहा है। जैसे दो से कट रहा है, चार से कट रहा है, आठ से कट रहा है, सोलह से नहीं कट रहा है। आगे बढ़ जाएंगे, ठीक। यानी इसमें दो का सबसे बड़ा फैक्टर आठ मिला, लेकिन हमको देखना है कि कहीं और उससे ज़्यादा कोई फैक्टर तो ना नहीं मौजूद है। आठ के बाद सोलह, बत्तीस, चौंसठ, इस तरीके से। तो अब यहाँ आठ के बाद बढ़ेंगे तो सोलह से नहीं कटा, ये भी नहीं कटा, लेकिन ये कट गया। सोलह के बाद अगला फैक्टर बत्तीस आएगा, तो देखा जाए क्या बत्तीस से कट रहा, नहीं कट रहा, तो दो का जो सबसे बड़ा फैक्टर मिला वो सोलह मिल गया। तीन का फैक्टर देखो, तीन से कटा, नौ से नहीं कटा, आगे बढ़ गया, नौ से कटा, सत्ताईस से नहीं कटा, यानी तीन का सबसे बड़ा फैक्टर मिल गया नौ। इसके बाद अगर देखा जाए पाँच से ये कट गया तो ये हो गया पाँच। अब ये कोई नंबर ना ये सात से कटेगा ना ग्यारह से कटेगा, तो इस तरीके से देखा जाए कि सोलह पचे अस्सी और आठ नौ बहत्तर, यानी इनका जो LCM हो जाएगा वो सात सौ बीस हो जाएगा, ठीक। जैसे और संख्या लेते हैं, जैसे इक्कीस है, इक्कीस है, अट्ठाईस है, पैंतीस है, बयालीस है, इस तरीके से इनका हमें LCM निकालना है। देखो दो का सबसे बड़ा फैक्टर अगर देखा जाए तो दो से ये नहीं कट रहा है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, दो से कट गया, चार से भी कट गया, लेकिन आठ से नहीं कटा, आठ से और कोई नंबर नहीं कटा, यानी इसका मतलब दो का जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो चार है जो इसमें मौजूद है। तीन से देखा जाए तो तीन से ये कट रहा है, तीन हो जाएगा, ठीक। पाँच से देखा जाए तो पाँच से ये कट रहा है, और किससे कट रहे हैं, सात से, सबका आपस में गुणा कर लो तो चार गुणे पाँच बीस और यहाँ तीन गुणे सात इक्कीस, तो बीस गुणे इक्कीस कर दिया जाए तो इक्कीस गुना बयालीस, यानी इनका जो LCM आ गया वो चार सौ बीस आ गया। तो इस तरीके से किसी भी संख्या का हम लोग LCM निकाल सकते हैं। अब अगर हम HCF की बात करें, HCF यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जैसे कोई नंबर, जैसे सपोज करो हमने ले लिया छत्तीस ले लिया, अड़तालीस ले लिया और बहत्तर ले लिया, इनका हमें HCF निकालना है।
तो देखो छत्तीस का अगर फैक्टर किया जाए तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन लिखा जा सकता है। अड़तालीस का अगर फैक्टर किया जाए तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन लिखा जा सकता है। और बहत्तर का अगर फैक्टर किया जाए तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन लिखा जा सकता है। ठीक, H C F का मतलब होता है वो फैक्टर जो सब में मौजूद हो, यानी common factor, highest common factor. अब जैसे इसमें कॉमन फैक्टर देखा जाए तो देखो दो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो यानी दो इनका कॉमन फैक्टर हो गया। और अगर देखा जाए तो जैसे दो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो एक दो और इनमें कॉमन फैक्टर हो गया। अब देखा जाए तो देखो अब दो कॉमन फैक्टर नहीं है, क्योंकि यहाँ तीन है, यहाँ दो है, यहाँ दो है, इसमें दो कॉमन फैक्टर नहीं बन रहा है। तीन को अगर देखा जाए तो यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो इसलिए तीन हो गया। ठीक, अगला अगर देखोगे तीन यहाँ तो है लेकिन इसमें नहीं है, तो इस तरीके से दो गुणे दो चार और चार गुणे तीन बारह, तो इनका जो H C F हो गया वो बारह हो गया। तो जैसे हम लोग ये कह सकते हैं, जैसे छत्तीस है, अड़तालीस है, बहत्तर है, इनका H C F निकाला गया तो H C F आया बारह। H C F का मतलब होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित करे। यानी कहने का मतलब ये है कि बारह से और कोई बड़ी संख्या नहीं हो सकती कि जो इन तीनों संख्याओं को काट सके। बारह से और और कोई बड़ी संख्या नहीं हो सकती जो इन तीनों को काट सके। तो देखो बारह ही सबसे बड़ी संख्या है कि जो छत्तीस को भी भाग दिया जा सकता है, अड़तालीस को भी भाग दिया जा सकता है और बहत्तर को भी भाग दिया जा सकता है। ठीक, और बारह के जितने फैक्टर हैं, जैसे बारह जिन जिन संख्याओं से कटेगा, जैसे दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा, छः से कटेगा और बारह से कटेगा। तो अब इनमें देखा जाए तो देखो दो तीन चार छः से भी ये सभी संख्याएं विभाजित हैं, लेकिन हम दो तीन चार छः को हम इनका H C F नहीं कर सकते। इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि ये फैक्टर तो है इसके, लेकिन छोटा फैक्टर है। तो जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है वही इनका H C F होता है, और सबसे बड़ा फैक्टर क्या मिला, बारह। तो यानी हम ये कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक संख्याओं का H C F वह बड़ी से बड़ी संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित कर दे। अब H C F निकालने के लिए दो तरीके हैं, एक तो फैक्टर सिस्टम और दूसरा डिवाइड मेथड। अब डिवाइड मेथड की अगर हम बात करें तो जैसे कुछ नंबर अगर हम लिखते हैं, जैसे हमने लिखा दो सौ सत्तर लिखा, एक सौ पाँच लिखा और तीन सौ पचास लिखा, इनका H C F निकालना है। तो अगर यहाँ हम लोग डिवाइड मेथड का यूज करते हैं तो जो सबसे बड़ी संख्या है उसको उससे छोटी संख्या से भाग दे देंगे। एक बार दो सौ सत्तर, जीरो आ गया, पंद्रह में से सात यानी आठ। चलिए इसके बाद देखा जाए तो ये दो सौ सत्तर हुआ, तो यहाँ से तीन बार दो सौ चालीस, जीरो तीन तीस आया, यहाँ से अस्सी, साठ, दस आया और ये तीस। तो इस तरीके से देखा जाए कि इन दोनों संख्याओं का इन दोनों संख्याओं का जो H C F आया, इन दोनों संख्याओं का जो H C F आया वह कितना आ गया भाई, दस आ गया। ठीक, अब जो दस आया तो अगले वाले में हमें चेक करना है कि जो एक सौ पाँच है उसका H C F क्या मिल रहा है। अब यहाँ से दस बार ले जाया गया तो सौ आ गया, पाँच है, पाँच से भाग दे दिया गया दस को, दो बार में कट गया। यानी इन सभी संख्याओं का जो H C F हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। ठीक, इस तरीके से हम लोग डिवाइड मेथड को सॉल्व करेंगे। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। जैसे दिया गया है छः सौ ग्यारह दिया गया है और तेरह सौ तिरसठ दिया गया है। पूछा जा रहा है कि इनका H C F क्या होगा। तो हम लोग जो बड़ी संख्या है तेरह सौ तिरसठ उसको छोटी संख्या यानी छः सौ ग्यारह से भाग देंगे दो बार में, तो ये हो गया बारह सौ बाईस, एक आया, चार आया, एक आया और ये छः सौ ग्यारह। अब यहाँ से देखा जाए चार बार में, चार एक कम चार, चार गुणे चार सोलह, एक आया, चार और एक पाँच हो गया। ग्यारह में से ये चार गया तो सात आ गया और यहाँ दस में से ये चार हो गया। ठीक, एक सौ इकतालीस, तो यहाँ से तीन बार में ये एक सौ इकतालीस हो गया और पूरा पूरा ये कैंसिल हो गया। तो इस तरीके से इन दोनों संख्याओं का अगर H C F पूछा जाए तो इन दोनों संख्याओं का जो H C F हो गया वो सैंतालीस हो गया। चलो भाई, तो अभी तक हम लोगों ने L C M और H C F कैसे निकाला जाता है उसके बारे में हम लोगों ने देखा। अब हम लोग देखेंगे कि कोई भी संख्या है अगर घात के रूप में दिया गया है, कोई भी संख्या है अगर घात के रूप में दिया गया है, जैसे मान लो सात का पावर बीस है, सात का पावर पच्चीस है, सात का पावर तीस है या सात का पावर चालीस है। अगर इनका L C M पूछा जाए या H C F पूछा जाए तो जब भी हम LCM निकालेंगे तो हम देखेंगे कि अगर इनका बेस समान है, अगर इनका आधार समान है, तो हम ये देखेंगे कि भाई सबसे ज़्यादा पावर कौन सा है। यानी यहाँ देखा जाए तो बीस है, पच्चीस है, तीस है, चालीस है, तो सबसे ज़्यादा बड़ी संख्या ही इन सबका जो है LCM होगा। तो यानी सात का पावर कितना हो गया, चालीस। जैसे LCM का मतलब होता है कि वो संख्या जो सबसे विभाजित हो। तो देखो सात का पावर चालीस रहेगा तो जब हम सात के पावर बीस से भाग देंगे तब भी कटेगा, सात के पावर पच्चीस से भाग देंगे तब भी कटेगा, सात के पावर तीस से भाग देंगे तब भी कटेगा, और सात के पावर चालीस से भाग देंगे तब भी कटेगा। भाग देने का मतलब इस तरीके से है, जैसे सात के पावर चालीस को अगर कहा जाए कि सात के पावर बीस से भाग दो, तो अगर बेस समान है, बेस समान है और इनको भाग दिया जाएगा तो यहाँ जो घात होता है वो घट जाता है। तो सात का पावर चालीस में से बीस कम हो जाएगा, तो यहाँ सात का पावर बीस इनका आंसर हो जाएगा। ठीक, अगर कहा जाए कि सात का पावर चालीस को सात के पावर पच्चीस से भाग दो, बेस समान है, पावर घटा दो, और पावर अगर घटा दिया जाए तो सात का पावर पंद्रह जो है आंसर हो जाएगा। ठीक, देखो कहने का मतलब ये है कि LCM वह छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई प्रत्येक संख्या द्वारा पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो सात इनमें सब में देखा जाए तो सात का पावर चालीस ही ऐसी संख्या है कि जो सभी संख्याओं से विभाजित हो सकता है। अगर हम सात का पावर तीस ले सकते हैं तो सात का पावर तीस जो है इससे विभाजित होगा, इससे विभाजित होगा, लेकिन इससे विभाजित नहीं होगा। और अगर हम HCF की बात करते हैं तो HCF का मतलब होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित करे, यानी वो उसको काटे। तो इसलिए यहाँ अगर इन संख्याओं का HCF आप निकालेंगे तो सात का पावर कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अगर कोई ऐसा नंबर दिया जाए जिनका बेस समान हो, जैसे नौ का पावर बारह है माइनस में है, नौ का पावर पंद्रह है, नौ का पावर बीस है और नौ का पावर तीस है, इस तरीके से दिया गया, इनका बेस समान है। अगर इनका LCM पूछा जाए, अगर ऋणात्मक होगा तो इनमें देखा जाए तो जो पावर सबसे कम होगा, यानी सात का पावर जो है माइनस बारह सबसे कम है, वो इनका LCM हो। और अगर हम HCF की बात करते हैं तो जो सबसे अधिक होगा सात का पावर माइनस तीस जो होगा वो इनका वो इनका HCF हो जाएगा। ठीक, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि निगेटिव लगा हुआ है, तो इसको जब हम भिन्न में बदलते हैं तो इसको हम नौ का पावर जो है बारह लिख सकते हैं, इसको एक बटे नौ का पावर पंद्रह लिख सकते हैं, इसको एक बटे नौ का पावर बीस लिख सकते हैं और इसको एक बटे नौ का पावर तीस लिख सकते हैं।
ठीक, अब चूँकि जब भिन्न का हम लोग LCM निकालते हैं तो ऊपर का LCM और नीचे का HCF आता है, तो इनका जब हम LCM निकालेंगे, चूँकि सब बराबर है तो एक आ जाएगा। और HCF को अगर देखा जाए तो HCF मतलब अगर समान घात हैं, समान आधार हैं और इनका घात पॉजिटिव है तो जब भी HCF निकलेगा तो जब सबसे छोटा पावर होगा तो नौ का पावर क्या हो जाएगा, बारह। और यही जब ऊपर ले जाएंगे तो घात माइनस हो जाता है तो नौ का पावर माइनस बारह हो जाता है। ठीक, अगर किसी भिन्न का हमें HCF निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का HCF निकालेंगे और नीचे वाली संख्या का LCM निकालेंगे। अब इसमें ऊपर वाली संख्या का HCF आएगा एक और नीचे वाली संख्या का LCM आएगा नौ का पावर तीस, और इसको जब आप ऊपर ले जाएंगे तो नौ का पावर क्या हो जाएगा, माइनस तीस हो जाएगा। अगर कोई नंबर भिन्न में दिया गया है, जैसे तीन बटे पाँच है, सात बटे दस है और ग्यारह बटे पंद्रह है या इक्कीस बटे बीस है, इनका अगर LCM पूछा जाए जब भी ये भिन्न के रूप में हो तो ऊपर वाली संख्या का LCM होगा और नीचे वाली संख्या का HCF होगा। और अगर HCF पूछा जाए तो ऊपर वाली संख्या का HCF होगा और नीचे वाली संख्या का LCM होगा। अब जैसे इसमें अगर इनका LCM निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का LCM होगा और अगर इनका HCF निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का जो होगा ऊपर वाली संख्या का HCF होगा। जैसे LCM निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का LCM ले लो, तीन है, सात है, इक्कीस है, ग्यारह है, तो इक्कीस गुणे ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह कम ग्यारह यानी एक, एक आया, ग्यारह दूना बाईस और एक तेईस। और नीचे वाली संख्या का HCF जब निकालोगे सब में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना मिलेगा, पाँच, तो यहाँ से दो सौ इकतीस बटे पाँच हो गया। अगर इन संख्याओं का हमें HCF निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का HCF निकलेगा, कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं मिल रहा है तो एक हो जाएगा, और नीचे वाली संख्या का LCM निकाल दिया जाए तो पाँच है, दस है, पंद्रह है, बीस है, दो का सबसे बड़ा फैक्टर मिला चार, इसके बाद मिला तीन, चार तिहाई बारह, पच्चीस साठ, तो इनका LCM जो हो जाएगा साठ हो जाएगा। तो इसका अगर LCM पूछा जाए तो दो सौ इकतीस बटे पाँच होगा और HCF पूछा जाए तो एक बटे साठ होगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे दिया गया है बारह बटे पंद्रह है, बीस बटे तीस है और छत्तीस बटे अड़तालीस। पूछा जा रहा है कि इसका LCM और HCF क्या होगा। तो चाहे जो भी निकालना हो, संख्या हमेशा अपने न्यूनतम रूप में होना चाहिए। जैसे बारह बटे पंद्रह है, दोनों तीन से कटेंगे तो तीन से चार बार में, ये पाँच बार में, ये दस से कट जाएगा दो बटे तीन, और ये बारह से कट जाएगा बारह तीन छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस। अगर इन संख्याओं का हमें LCM निकालना है तो ऊपर वाली संख्या का LCM और ऊपर वाली संख्या का LCM अगर देखा जाए तो बारह, और नीचे वाली संख्या का HCF, और नीचे वाली संख्या का कुछ नहीं कॉमन फैक्टर मिल रहा है तो एक, तो आंसर हो जाएगा बारह बटे एक हो जाएगा, यानी बारह हो जाएगा। ठीक, अगर इन संख्याओं का पूछा जाए कि HCF क्या होगा तो ऊपर अगर देखा जाए कुछ नहीं कॉमन मिला तो एक, और नीचे वाले का LCM लोगे और नीचे वाले का पाँच तिहाई पंद्रह चौको साठ, तो इनका HCF जो हो जाएगा एक बटे साठ हो जाएगा। तो इस तरीके से ऐसे संख्याओं का हम लोग आंसर देंगे।